नमस्कार, मैं हूं अनंत कुमार, आप देख रहे हैं live लगातार। आज देश महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का जयंती मना रहा है। बेरमो अनुमंडल के विभिन्न स्थानों पर भी महात्मा गांधी और शास्त्री जी की जयंती धूमधाम से मनाई जा रही है। इसके साथ साथ गोमिया प्रखंड का भी एक ऐतिहासिक दिन है। आज के ही दिन गोमिया प्रखंड की स्थापना हुई थी। बताया जाता है कि 2 अक्टूबर 1956 को यह प्रखंड कार्यालय की नींव रखी गई और उसी दिन से लंबे अंतराल से प्रखंड यहाँ कार्यरत है और विकास की गति दिनों दिन बढ़ते ही जा रही है। दुर्भाग्यवश 17 जुलाई 2007 को नक्सलियों के द्वारा यहाँ प्रखंड कार्यालय हुआ करता था, जिसको ध्वस्त कर दिया गया। ध्वस्त होने के बाद बीडीओ का कार्यालय ऊपर के बिल्डिंग में चला गया और उसी दिन से यह अभी कार्यरत है और नया बिल्डिंग बनने की तैयारी चल रही है। गोमिया एक ऐतिहासिक जगह भी है, चूँकि यहाँ महात्मा गांधी भी गोमिया आ चुके हैं। गोमिया से करीब तीन किलोमीटर दूर यहाँ कर्माटांड़ एक जगह है, वहीं पर उन्नीस सौ सैंतालीस में महात्मा गांधी आए थे और यहीं से वह गोमो गए थे। महात्मा गांधी के स्वागत के लिए स्वतंत्रता सेनानी होपन मांझी ने उनका वहाँ सभा कराई थी और सभा के बाद उन्हें गोमो तक पहुँचाया गया था। इसलिए हम कह सकते हैं कि गोमिया भी एक ऐतिहासिक दृष्टिकोण से एक अपना स्थान रखता है और गांधी जी का भी यहाँ पदार्पण हो चुका है। आ, मेरे साथ हैं गोमिया के बीडीओ कपिल कुमार और यह उनचालीसवां वीडियो है। आइए इनसे जानते हैं कि अभी गोमिया का विकास का काम कैसा चल रहा है। कैसा चल रहा है सर?
अच्छा विकास चल रहा है काफ़ी तेज़ गति से। यहाँ तक देखें कि हर पैरामीटर में बोकारो जिला में गोमिया का अच्छा पोजीशन है। यहाँ तक कि डेवलपमेंट से संबंधित जो पैरामीटर्स हैं मनरेगा के, उसमें गोमिया अभी एक नंबर पे चल रहा है।
ये अभी गांधी जयंती और शास्त्री जी का जयंती था, इस पर कोई कार्यक्रम या आज का क्या कार्यक्रम?
आज हर पंचायत में ग्राम सभा है। आगे जीपीडीपी के माध्यम से अपने गाँवों के लिए, पंचायत के विकास के लिए जो योजनाएँ ली जानी है, उसके संबंध में जागरूकता फैलाने के लिए आज ग्राम सभा आयोजित किया गया था। हर पंचायत में आयोजित किया गया था, जिसमें अनुमंडल पदाधिकारी भी शामिल हुए, प्रखंड स्तर के जितने पदाधिकारी हैं, किसी न किसी ग्राम सभा में शामिल हुए हैं।
अभी आपने देखा कि सबसे जो पुराना बिल्डिंग था प्रखंड कार्यालय का, इसके बाद उधर नई बिल्डिंग बनी। नई बिल्डिंग में जब एमसीसी द्वारा उसको ध्वस्त कर दिया गया, तब एक एक यहाँ पर नई बिल्डिंग का निर्माण हो रहा है। आप देख रहे थे live लगातार, मैं हूं अनंत कुमार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।